हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक और नए फीचर के बारे में जो कि खास तौर से option trading में आपकी हेल्प करेगा। इस फीचर का यूज़ करके डायरेक्टली आप लोग चार्ट पे option trading कर सकते हैं, specially option buying and scalping आप कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस फीचर का यूज़ कैसे किया जाता है बिना देर किए option trader dhan app में। तो सबसे पहले ऑप्शन ट्रेडर बाय धन इस ऐप को ओपन करना है। अगर आपके पास में धन में डीमेट एंड trading अकाउंट नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका डायरेक्ट अकाउंट ओपन करने का लिंक दिया गया है। डायरेक्टली आप लोग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Option trader by dhan app को ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पे बीच में एक scalping on Chart का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे scalping on charts पे तो आप लोगों को डायरेक्टली चार्ट पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आज के दिन फिन निफ्टी की एक्सपायरी है, तो फिन निफ्टी का चार्ट आपको यहाँ पे स्क्रीन पे शो कर रहा है। अगर आप लोग अदर किसी भी इंडेक्स का चार्ट ओपन करना चाहते हैं तो ऊपर की साइड में एक छोटा सा बॉक्स बना हुआ है दोस्तों, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों, आपको यहाँ पे अदर इंडेक्स के नेम शो करेंगे, जैसे कि Nifty, bank Nifty, fin Nifty, mid cap Nifty, Sensex, USD INR, crude oil, natural gas, gold. तो इनमें आप लोग trading करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग इनको सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि हम लोग फिन निफ्टी में करना चाहते हैं तो फिन निफ्टी हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है दोस्तों। तो आपको यहाँ पे देखिए नीचे की साइड में ऑटोमेटिकली आपको यहाँ पे अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो आप लोग क्या करेंगे, कॉल बाय करेंगे। तो आपको यहाँ पे देखिए अब बाई कॉल लिखा हुआ आ रहा है। अगर मार्केट का व्यू डाउन साइड है तो आप लोगों को देखिए लिखा हुआ है डाउन बाई पुट। तो आप लोग ऊपर मार्केट जाएगा तो कॉल बाई कर सकते हैं डायरेक्टली, नीचे मार्केट जाएगा तो आप लोग डायरेक्टली पुट बाई कर सकते हैं। एंड आप लोगों को यहाँ पे देखिए at the money strike price भी यहाँ पे शो कर रहे हैं कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस आपके बाई होएगी अगर आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो at the money strike price आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट है वो देखने को मिलेगी। अगर आप लोग अदर कोई भी स्ट्राइक प्राइस आप लोग यहाँ पे चूज करना चाहते हैं तो नीचे की साइड में फिल्टर का ऑप्शन मिलेगा आप लोगों को, यहाँ पे इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे नीचे की साइड में आप लोग कॉर्नर पे, तो आप लोगों को यहाँ पे देखिए जो स्ट्राइक प्राइस है उसको सेट करने का ऑप्शन आएगा। जैसे कि हमने यहाँ पे एटीएम स्ट्राइक प्राइस को चूज़ कर रखा है, आप चाहो तो यहाँ पे मोस्ट ट्रेडेड चूज़ कर सकते हैं, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जिसमें भी बिल्ड हो रखा है उस पर भी आप लोग क्लिक करके इसको भी आप लोग चूज़ कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। जैसे कि हम लोग यहाँ पे एटीएम पे क्लिक करते हैं दोस्तों, उसके बाद में आपको यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, नीचे की साइड में एक्सपायरी डेट भी दी गई है। आप लोग आप चाहो तो यहाँ पे एक्सपायरी डेट को चेंज कर सकते हैं। एंड कौन सी स्ट्राइक प्राइस अगर आप लोग चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोग प्लस माइनस पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। लोट साइज कितना रखना चाहते हैं वो आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। पुट वाली में भी आप लोग चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पे ऑटो सेट करके रख सकते हैं पहले से। उसके बाद में आपको सेलेक्ट एंड कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो आप लोगों को यहाँ पे डायरेक्टली स्ट्राइक प्राइस है वो शो की जाएगी। अब अगर आप लोग यहाँ पे फिन निफ्टी का चार्ट देख रहे हैं, आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा या फिर नीचे गिरेगा, तो आप अपनी डायरेक्शन के हिसाब से बाई कर सकते हैं। हम लोग एक एग्जाम्पल के लिए, डेमो के लिए दोस्तों, जैसे कि हम लोग एक कॉल ऑप्शन को बाई करते हैं तो हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली देखिए बाई कॉल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने यहाँ पे क्लिक किया दोस्तों, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ऑर्डर है वो सक्सेसफुली यहाँ पे एग्जीक्यूट हो चुका है। और आपको यहाँ पे देखिए स्क्रीन पे ही प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पे आपको शो कर रहा है स्क्रीन पे ही, जो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और ऊपर में देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे कॉल का दिया गया है एंड पुट का दिया गया है। अगर आप लोग चार्ट देखना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे कॉल के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा ऊपर की साइड में, तो जो मैंने कॉल बाई किया है उसका आपको यहाँ पे चार्ट भी शो कर रहा है, जो आप लोग देख सकते हैं। और स्क्रीन पे ही मेरे को यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस भी शो कर रहा है। यहाँ पे एक छोटा सा क्रॉस का निशान दिया गया है, इस पे मैं यहाँ पे क्लिक करके अपनी पोजीशन को यहाँ से कट कर सकता हूँ। एंड अगर मैं पोजीशन बनाना चाहता हूँ यहाँ पे, जहाँ पे मैं और भी पोजीशन ऐड करना चाहता हूँ, एग्जिट करना चाहता हूँ कॉल या पुट के चार्ट पे, तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए अपनी फिंगर को यहाँ पे टच करेंगे तो आपको एक प्लस का आइकन दिखेगा। फिंगर टच करेंगे चार्ट पे तो प्लस का आइकन दिखेगा, उस पर हम लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं बाई कॉल का मिलेगा और आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस का मिलेगा, लिमिट ऑर्डर का मिलेगा। तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करके प्लेस कर सकते हैं। यानी आप लोग इसमें स्टॉप लॉस भी यहीं से आप लोग प्लेस कर सकते हैं, टारगेट ऑर्डर लगा सकते हैं, क्वांटिटी ऐड करना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ से क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो आपको यहाँ पे चार्ट पे ही देखने को मिल जाएगी और चार्ट पे ही आपको नीचे में देखिए प्रॉफिट एंड लॉस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। नीचे में आपको एग्जिट का ऑप्शन भी दिया गया है, यहाँ पे आप लोग क्लिक करके अपनी पोजीशन को यहीं से एग्जिट भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे देखिए प्रॉफिट एंड लॉस पे क्लिक करूंगा नीचे की साइड में, या फिर आपको यहाँ पे नीचे की साइड में एक पोजीशन का ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे, तो आप लोग पोजीशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको देखिए अपनी ओपन पोजीशन मिलेगी, जिसमें आपको कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, वो आप लोग नीचे में चेक कर सकते हैं। एंड आपको क्लोज का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपने जो भी पोजीशन क्लोज कर दी है वो आपको यहाँ पे शो की जाएगी। तो आप लोग डायरेक्टली चार्ट पे दोस्तों वन क्लिक के साथ में आप लोग बाई कर सकते हैं। जो भी at the money strike price रहेगी वो आपकी यहाँ पे बाई हो जाएगी, या फिर आप लोग अपने हिसाब से स्ट्राइक प्राइस को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग इस पोजीशन को एग्जिट करना चाहते हैं तो हम लोग यहाँ पे देखिए या तो इस क्रॉस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे या फिर यहाँ पे एग्जिट के ऑप्शन पे क्लिक करके और तुरंत हम लोग यहाँ पे अपनी पोजीशन को एग्जिट कर सकते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, मैंने अपनी पोजीशन को एग्जिट कर दिया है और मेरे को यहाँ पे सेवेंटी एट रुपये का इस पोजीशन में प्रॉफिट हुआ है दोस्तों, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सेम इसी तरह से मैं आपको एक पुट ऑप्शन को बाई करके दिखाता हूँ दोस्तों। फिर से हम लोग scalping on Chart जो बीच में आपको ऑप्शन दिया गया है इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो फिर से हमें यहाँ पे चार्ट पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। जो भी एक्सपायरी डेट है दोस्तों उसका चार्ट आपको यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ओपन होगा। आप चाहो तो अलग से कोई भी चार्ट यहाँ पे ओपन कर सकते हैं बॉक्स पे क्लिक करने के बाद में। अब दोस्तों मैं आपको एक पुट ऑप्शन में भी एंट्री बना के दिखाता हूँ, जैसे कि आपको लगे कि मार्केट डाउन साइड में जाएगा तो आप लोग यहाँ पे चाहो तो स्ट्राइक प्राइस वगैरह आप लोग यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करके आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। बट मैं आपको एक एग्जांपल के लिए दिखा रहा हूँ। डायरेक्टली आपको नीचे की साइड में डाउन बाई पुट का ऑप्शन दिया गया पर्पल कलर में, ये जो आप लोग देख सकते हैं। इस पे हम लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं इंस्टेंट हमारा यहाँ पे ऑर्डर लग चुका है दोस्तों, इंस्टेंट। और आपको जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो भी आपको स्क्रीन पे देखिए यहाँ पे तुरंत शो करने लग जाएगा। और अगर आप लोग चाहते हैं कि आपने जो पोजीशन बनाई है पुट ऑप्शन में उसका आप लोग चार्ट देखना चाहते हैं तो आपको देखिए यहाँ पे फिन निफ्टी का नेम दिया गया है, यहाँ पे कॉल ऑप्शन का एंड यहाँ पे पुट ऑप्शन का। तो जैसे कि हम लोग पुट ऑप्शन का चार्ट देखना चाहते हैं तो पुट ऑप्शन पे हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। पुट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं अभी हमने पुट ऑप्शन को बाई किया था दोस्तों, और इसमें हमें यहाँ पे जो भी प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है वो आपको यहाँ पे चार्ट पे ही शो कर रहा है। आप लोग चाहो तो इसी चार्ट पे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, इसी पे आप लोग टारगेट लगा सकते हैं। स्टॉप लॉस एंड टारगेट लगाने के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, आप लोग चार्ट पे फिंगर टच करेंगे, जहां पे भी आप लोग टच करेंगे तो आपको एक प्लस का आइकन दिया दिखेगा दोस्तों। जिस भी प्राइस पे प्लस का आइकन दिखेगा आप लोग यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके और आप लोग देखिए स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, लिमिट ऑर्डर लगा सकते हैं, आप अपने हिसाब से प्लेस कर सकते हैं दोस्तों। तो ये है दोस्तों धन के ऑप्शन ट्रेडर ऐप में डायरेक्टली चार्ट पर option trading करने का तरीका, स्कैल्पिंग करने का तरीका। खासतौर से दोस्तों ऑप्शन बाइंग के लिए बनाया गया है, क्योंकि ऑप्शन बाइंग में आप लोगों के लिए कम टाइम रहता है और कम मार्जिन के साथ में आप लोग trading करते हैं। तो ये है दोस्तों option trader dhan app में ज़बरदस्त फीचर जो कि option trading में आपकी हेल्प करेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इसी तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना है तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में। Thanks for watching this video.